हेलो मेरे प्यारे साथियों आप सभी का अपने चैनल अभ्योधिक एडमी में स्वागत करता हूं अभ्योधिक एडमी में चैनल पे नहीं आए यहां तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आप कोई लाहवाद से संबंधित अपडेट मिलती रहे और उसके साथ साथ अग लेट एडमीशन के लिए आपका फर्स्ट लिस्ट जारी हुआ है आड़ साइट और साइंस एड दोनों में और साथ ही साथ क्या डाकुमेंट लगेंगे और सपत पनवाण पत्र कैसे बनवाना है या उसका फार्मिट क्या होने वाला है उस पर भी बात करेंगे सब पहले ज करवाना है कॐन करवायेगा जिसका लिष्ट में नाम आ या हुआ यहां अपना नाम देख सकते हैं कुछ श्टार बने हैárias है इनमें हो सकता इन्होंने कुछ जमा नहीं किया हो नीचे दिया घया क्या क्या हिनका मीनिंग है तो आप देख लीजिए अपना नाम सबसे च्जा आगे फिर यहां पर आड़ साइड में के पास नहीं है चाहिए जमा करना ही पड़ेगी और सेंट्र्ल कवर्मेंट कास्ट सर्टिफिकेट और सब्जेक्ट लुएरिफेकाइशन काश्ट सर्टेफिकट ये डाक्यूमेंट सायद उनकी पास उस समय नहीं रहा होगा इसलिए उन पे इस्टाल लगा अगर ये जमा करते हैं एक्जाम के टाइम यानि काउंसलिंग जब आपना फीज जमा करने जाएंगे तो समय ये सब उनके पास होना जाए न था आपका जो है वो कैंसल कर दिया जाएगा तो चलिए अब बात कर लेते हैं साइंस में साइंस में जो बच्चों का हुआ है वो भी अपना साथ और आठ तारीक को ही जाएंगे यहां पर नाम लिखा हुआ है जनरल में अन्ना बच्चे हैं OBC में 168 गया है साइंस में उसके बाद OBC में 6 बच्चों का हुआ है 152 मांक से इसमें उसके बाद 80 में 138 है और 80 में 126 है उसके लावा आपका एक कटेग्री और EWS में एक बच्चे का है यहां पर भी वही चीज़े लिखी हुई जिनका नाम है यहां पर आप देख सकते हैं उसके लावा आप बात करते हैं required document क्या है और स सब्सक्राइब पत्र जो बनेगा उसका फार्मिट क्या होने वाला है यहां पर दिया गए आपका जो जब आप 7 और 8 तारिक को जाएंगे के-पी इंटर्टेरिंग कॉलेज में के-पी ट्रेनिंग कॉलेज में तो आपके पास क्या होना चाहिए required document जो दिया गए आपके पा पर होना चाहिए notary certificate on stamp paper 10 रुपए का बनता है उसमें आपका बनेगा और यह कह रहे है कि presence of 90% in two year period program यह मतलब यह चीजें क्या लिखवाना है यह लिखवाना है not working in any university इसको लिखवाना है not punished in any criminal offense यह सब आपको उस notary में लिखवाना है आपकी जाके कचहरी में बनता है दस रुपए का इस टॉम पेपल लगता है और आपसे जो अलग चार्ज गरें दस पचास पचास रुपए के आस पास पर complete हो जाता है उसके बाद notary certificate format can be seen on the notice board and website यह आपका notice board और उस format notice board पर लगा हुआ है और क्या कहते हैं आपके website पर मिल जाएगा website पर देखते हैं website पर अभी देखते हैं वह समर्ड जो बनेगा वो देखते हैं क्या उसका format होगा उसके बाद फिर original आपके पास क्या होना चाहिए जो आपके पास चीज़ें होनी चाहिए उसके बाद medical certificate होन और bank draft 2570 रुपय का आपके पास bank draft बनवाना है वो भी किसके नाम से principal kp training college प्रयाग राज के नाम से बनवाना है और यहाँ पर कुछ चीज़ें दी गई हैं यह इनके पास document होना चाहिए central जिनके पास नहीं है श्टाल लगा है यह अपना सभी document लेके उस समय admission के time आएंगे तो यह उसका अब बात करते हैं सपत्पुनाडपत्र का format यह आपका सपत्पुनाडपत्र का format है जिसमें समक्ष प्राचाया kb training college प्रयाग राज उत्तर प्रदेश में सपत करता है अपना नाम लिखना है पुत्र जा अपने पिता का नाम लिखना है फिर निवासी लिखना है निमलिखित बा हलफ नामा बयान करता या करती हूं बीएड दुती वर्स पाठक्रम में नबे परसेंट को पस्तति यह जो वहाँ पर नोटरी लिखा हुआ था ना वही चीज़े इसी format में ऐसे लिखवाना है वहाँ पे आपको जाके कचेहरी में जाना है और वहाँ पे बार को लिखवाना पड़ेगा उसके बार सेकेंड में लिखाना है नंबर एक लिखवाना है लिखाना है वियर दुती पाठक्रम में नाइनटी परसेंट उसके बद मैं किसी आप राधि-मामले में डंडे त नहीं किया गया हूं, नहीं मुझ पर कोई उक्दमा चल रहा है जटाप 놀ा सी रेसे कोई बात जूठी और न चिपाई गई है इबारत तहसी तहसीदीक बमू काम कलेक्टरी का चहरी इलहाबाद यहां से आपको लिखवा के देना है दिनांग लिखवाना है सपत करता है सपत करती का अपना हकताप्षा जोगा वह आपको करना है इतना यह फार्मेट है तो आपको पोच सकते हैं फिर मलते हैं अगले वीडियो में थैंक्यों फार्वाचिंग